Hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे polytechnic 1st semester के Applied Physics के 50 most important questions के बारे में, जिन्हें अभी आप सभी को तैयार करना स्टार्ट कर देना चाहिए। ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनसे बाहर आप सभी को कोई क्वेश्चंस देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ, बिल्कुल इन्हीं सबसे आप सभी के क्वेश्चंस बनने वाले हैं। मतलब अपने polytechnic 1st semester, second semester, third semester, fourth semester, इन सब में आप सबके क्वेश्चंस जो होते हैं रिपीटेड होते हैं। ऐसा नहीं है कि आप सभी के क्वेश्चंस नए बनाए जाएँगे। तो आप इन्हीं रिपीटेड क्वेश्चंस को तैयार कर लीजिए। और आज के इस वीडियो में हम बताएँगे कि कौन-कौन से ऐसे मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस हैं जो आप सभी के एग्जामिनेशन में पूछे ही जाने वाले हैं इस बार। तो वीडियो को अंत तक देखिए। और उन महानुभाव से बिल्कुल विनम्र निवेदन है जो क्वेश्चंस को देखा और स्क्रीनशॉट लेकर के वीडियो को आगे बढ़ा देते हैं, तो उन्हें कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। क्यों? क्योंकि जब क्वेश्चंस मैं आप सभी को बता रहा हूँगा तो वहाँ पर आप सभी को पता चल पाएगा कि कौन सा क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा क्वेश्चन थोड़ा बहुत कम इंपॉर्टेंट है, या तो इसे स्किप कर देना चाहिए, इसे तैयार करना चाहिए। तो आप सभी वीडियो की स्पीड को बढ़ा लो, लेकिन आप वीडियो को स्किप करके आगे बढ़ जाओगे तो कुछ पाओगे नहीं, ठीक है, उसमें आपका ही नुकसान है। फिलहाल मैं एक चीज़ और बताना जरूरी समझूंगा, अगर आप टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किए हो तो ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैं आप सभी को एग्जाम के एक दिन पहले ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न का नोट्स प्रोवाइड करूंगा जो आप सभी के एग्जामिनेशन में पूछा ही जाएगा। मतलब वहाँ से आप सभी को क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो उस महत्वपूर्ण प्रश्न के नोट्स हर एग्जामिनेशन के एक दिन पहले मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किए रहोगे तो आराम से देख पाओगे। उसके बाद वो ग्रुप से डिलीट कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे मूव करते हैं। और एक चीज़ और बताना जरूरी समझूंगा कि अगर आपने Applied Chemistry की महा मैराथन क्लास और IUPAC की महा मैराथन क्लास और टॉप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज की वीडियोस नहीं देखी हैं तो अभी जाओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, सारी चीज़ देख लो, ठीक है। चलिए अपने क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं। जो आज का हमारा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है कार्नोट इंजन से क्या अभिप्राय है, इसके विभिन्न भागों का वर्णन कीजिए। 2018 में एक बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो कहीं ना कहीं आने के चांसेज होते हैं, ठीक है। ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट अपने थर्ड सेमेस्टर में भी पढ़ेंगे, ठीक है, वहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो इसे स्किप भी कर दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के श्रेणी में आता है कार्नोट इंजन, ठीक है। अगला है रुद्धोष्म प्रक्रम एवं समतापी प्रक्रम पर टिप्पणी लिखिए। तो रुद्धोष्म प्रक्रम का मतलब होता है एडियाबैटिक प्रोसेस, समतापी प्रक्रम का मतलब होता है आइसोथर्मल प्रोसेस। इस पर आपको छोटे-छोटे टिप्पणी लिखना है, 2 नंबर में पूछा जाता है। सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स यानी ऊष्मागतिकी के द्वितीय नियम का उल्लेख कीजिए। इंटरनल एनर्जी यानी आंतरिक ऊर्जा से आप क्या समझते हैं, ठीक है।
First law of thermodynamics and इसकी लिमिटेशन को समझाइए। ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम या इसकी सीमाएं भी लिखिए, ठीक है। ये पाँच नंबर के क्वेश्चन है। ऊष्मागतिकी के द्वितीय नियम और ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम, ठीक है। ऊष्मागतिकी के शून्यांक नियम यानी जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, ये भी पाँच नंबर में पूछा जाता है, ठीक है। पिछली बार तो ऐसे पूछ लिया गया, गया था कि निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, जैसे साइक्लिक प्रोसेस हो गया, ठीक है, आइसोथर्मल प्रोसेस हो गया, एडियाबैटिक प्रोसेस हो गया, ठीक है, आइसोबारिक प्रोसेस हो गया, ठीक है, सम आयतनिक कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस, ठीक है, सम आयतनिक प्रोसेस प्रक्रम, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है ऊष्मीय प्रसार गुणांक को परिभाषित कीजिए, ठीक है। ऊष्मीय प्रसार गुणांक में आप सभी का रेखीय प्रसार, क्षेत्रीय प्रसार तथा आयतन प्रसार गुणांक में संबंध भी करिए, ठीक है। अल्फा बीटा गामा में आप सभी को संबंध बताना है और ऊष्मीय प्रसार थर्मल एक्सपेंशन जो होता है वो क्या होता है उसको समझाना है, ठीक है। आप यहाँ, यहाँ पर स्केप वेलोसिटी यानी पलायन वेग को परिभाषा देना है और इसके व्यंजक को भी प्राप्त करना है, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है डेरिवेशन, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुझे लगता है ये ऊष्मीय प्रसार गुणांक और पलायन वेग, ठीक है। इसके पहले जितने भी थे उसमें से ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम और ऊष्मागतिकी का शून्यांक नियम, इन दोनों में से आप सभी को क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। चारों में से एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। अगला है इस भूस्थिर उपग्रह से आप क्या समझते हैं, इसके उपयोग बताइए, ठीक है। तो भूस्थिर उपग्रह से आप सभी क्या समझते हो इसके बारे में आप समझाना है, दो नंबर में या पाँच नंबर में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की श्रेणी में आता है केपलर के ग्रहों के गति के संबंधित नियम, ठीक है। ये लास्ट ईयर पूछे गए थे कि नहीं पूछे गए थे इसके बारे में मुझे थोड़ी सी चेक करना पड़ेगा, बट सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस केपलर के ग्रहों की गति के संबंधित नियम है, ठीक है। तो इस बार काफ़ी चांसेज हैं कि आपको केपलर के ग्रहों की गति संबंधी तीनों नियम को पूछ लिया जाए, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट उसी चैप्टर से एक और हो जाता है कि पृथ्वी की सतह पर जी के मान में परिवर्तन, पृथ्वी की सतह से ऊंचाई पर जी के मान में परिवर्तन और पृथ्वी की सतह के अंदर गहराई पर जी के मान में परिवर्तन, ठीक है। गुरुत्वीय त्वरण जी और गुरुत्वीय और उस गुरुत्वीय त्वरण जी से क्या तात्पर्य है, गुरुत्वीय त्वरण जी के लिए व्यंजक प्राप्त करना होता है और उसका रिलेशन होता है आपके पृथ्वी की त्रिज्या से, ठीक है। चलिए आपके आग, अगला क्वेश्चन है उपग्रह की कुल ऊर्जा ज्ञात कीजिए और एक उपग्रह के आवर्तकाल का व्यंजक का निगमन कीजिए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर कि जड़त्व आघूर्ण एवं घूर्णन त्रिज्या की परिभाषा दीजिए, आई बराबर एम के स्क्वायर, ठीक है। चलिए यहाँ से आप सभी को जड़त्व आघूर्ण और के क्या है, रेडियस ऑफ जायरेशन, इसको भी आप सभी को बता देना है, ठीक है। कोणीय संवेग की परिभाषा और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जड़त्व आघूर्ण संबंधी समांतर अक्षों की प्रमेय और जड़त्व आघूर्ण संबंधी लंबवत अक्षों के प्रमेय, दोनों में से एक क्वेश्चन आप सभी को एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए हमने एक छोटा सा न्यूमेरिकल आप सभी को दे दिया था, शायद आप सभी इसे सॉल्व कर पाओ। एक किलोग्राम द्रव्यमान और जीरो दशमलव दो मीटर त्रिज्या की एक चकती फोर रेडियन पर सेकंड की कोणीय वेग से घूम रही है, के और टाउ ज्ञात करना है, ठीक है। चलिए अगला है ऊष्मा संचरण की विभिन्न विधियों का उल्लेख कीजिए, संवहन है, विकिरण है, ठीक है। तो इन सबको आप सभी को तैयार कर लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, थ्योरी टाइप्स है, आप 10 मिनट पढ़ोगे तो अच्छे तरीके से कंसंट्रेट कर पाओगे। अगला है संपर्क कोण की परिभाषा दीजिए, केस नली में द्रव के उन्नयन को यह किस प्रकार प्रभावित करता है, ठीक है। तो संपर्क कोण को आप सभी को बताना है। अभी 9 ही क्वेश्चन हुए हैं, आप सभी को पूरे 50 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। अगर आप सभी को कोई ज़रूरी मैसेज हमसे पूछना है तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके आप पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आदर्श द्रव किसे कहते हैं और सांतत्य के समीकरण को निगमित कीजिए, ठीक है। वो है A into B equal constant, तो सबसे इंपॉर्टेंट मैं इसको कहूँगा, ठीक है। केस नली में द्रव के उन्नयन का सूत्र एच बराबर two T cos theta upon R rho g के सूत्र का निगमन करिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए अगला है केस का उन्नयन सिद्धांत से जल का पृष्ठ तनाव ज्ञात करने की विधि, टी बराबर R H rho g upon two, ये भी इंपॉर्टेंट डेरिवेशन के सम में आता है, ठीक है। अगर आप डेरिवेशन वाली वीडियो देखे होंगे तो उस डेरिवेशन में मैंने इसे इंक्लूड किया था, ठीक है। स्टोक्स के नियम को परिभाषित कीजिए और इस डेरिवेशन को कीजिए, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है स्टोक्स के नियम के आधार पर, ठीक है। चलिए यहाँ पर डी और स्मॉल डी की वैल्यू भी लिखी हुई है, तो आप डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें दी होती हैं, इसलिए मैंने लिख दी है, तो आपको उससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रेनाल्ड्स नंबर को सम, को बताना है और उसमें प्रक्षुब्ध प्रवाह के लिए, धारा रेखी प्रवाह के लिए कितना रेनाल्ड नंबर होता है, आपको उसे तैयार कर लेना है, ठीक है। चलिए आगे सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बर्नौलीज थ्योरम, ठीक है। बर्नौलीज थ्योरम लगातार पूछा जाता है, तो इस बार भी आशा लगाए बैठे हैं कि बर्नौली का थ्योरम फिर से पूछ लिया जाए, ठीक है। आदर्श द्रवों के सांतत्य प्रभाव का समीकरण ए वन बी वन बराबर ए टू बी टू, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया जो ऊपर आप सभी को देखने को मिला था, ठीक है। आगे है उपग्रह की बंधक ऊर्जा को परिभाषित कीजिए तथा उपग्रह को बंधक ऊर्जा को परिभाषित कीजिए तथा इसका व्यंजक लिखिए, ठीक है। तो उपग्रह की बंधक ऊर्जा को आप सभी को दिखाना है, ठीक है। चलिए घूर्णन गतिज ऊर्जा one by two I omega square के लिए व्यंजक का निगमन कीजिए, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जैसे मैंने कि ऊपर भी बता दिया था कि जड़त्व आघूर्ण संबंधी लंबवत अक्ष की प्रमेय, तो आप इसे भी तैयार कर लेना। अगर आप इसे पर्टिकुलर वीडियो देखना चाहते हो तो आप सभी को चैनल पर ऑलरेडी मैंने वीडियो दे दी है। तो जड़त्व आघूर्ण संबंधी लंबवत अक्ष की प्रमेय और जड़त्व आघूर्ण संबंधी समांतर अक्ष की प्रमेय की दोनों की वीडियो मैंने खास अपने हैंड रिटन नोट्स के माध्यम से समझाया है, तो आप अच्छी तरीके से समझ सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, ठीक है, या आप चैनल पर जाकर देख सकते हो। कोणीय संवेग एल तथा बल आघूर्ण टाउ की परिभाषा दीजिए, टाउ बराबर vector D L upon D T, ठीक है। तो इसे आपको प्रूफ करना है। और टाउ बराबर आई अल्फा का निगमन कीजिए, ठीक है। बल आघूर्ण आप सभी बता देना, जड़त्व आघूर्ण बता देना, उसके बाद उसका निगमन कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर बिल्कुल आप सभी को ईजिली नंबर मिल पाएंगे। अगला है ट्रांसलेटरी मोशन, स्थानांतरित गति से आप क्या समझते हैं और प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा से आप क्या समझते हैं, इसको भी आप सभी को बताना है, ठीक है। आई थिंक आप सभी को क्लियर हो पाया होगा। चलिए किसी पिंड की यांत्रिक ऊर्जा से आप क्या समझते हैं? तो यांत्रिक ऊर्जा से आप क्या समझते हैं किसी पिंड की, उसके बारे में बताइएगा, ठीक है। कार्य ऊर्जा प्रमेय सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से एक बार फिर से देखने को मिला है और ये जब पूछा जाता है तो पाँच नंबर में, ठीक है। तो कार्य ऊर्जा प्रमेय बिल्कुल आप सभी को तैयार कर लेना है। संरक्षी तथा असंरक्षी बलों को बताना है। स्थैतिक और गतिज घर्षण में अंतर बताइए, ठीक है। सीमांत घर्षण के नियम बताइए। घर्षण गुणांक और घर्षण कोण की परिभाषा बताइए। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक बार फिर से देखने को मिला है कि अपकेंद्रीय त्वरण क्या समझते हैं और इसका डेरिवेशन, ठीक है। तो आपका चैप्टर है फोर्स एंड सर्कुलर मोशन, जिसमें आपको तीन डेरिवेशन देखने को मिलेंगे। एक है ए बराबर बी स्क्वायर बाई आर, दूसरा है बी इक्वल आर ओमेगा, तीसरा है ए इक्वल आर अल्फा, ठीक है। तीनों डेरिवेशन में एक डेरिवेशन आप सभी के एग्जामिनेशन में लिखित है कि पूछा ही पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप तैयार कर लेना, अगर आपको विश्वास नहीं है तो वीडियो को सेव कर लेना, जब आप एग्जाम देकर आना तो मुझे बताना कि आपको वो क्वेश्चन देखने को मिला है कि नहीं, ठीक है। क्योंकि वो लगातार पाँच से छः सालों में तीनों में से एक डेरिवेशन पूछा जाता है। लास्ट ईयर जो डेरिवेशन नहीं पूछा गया होता उसके अपोजिट एक डेरिवेशन पूछ लिया जाता है, ठीक है। चलिए, जैसा कि मैंने तीनों चीज़ें आप सभी को दिखा दिया है। अगला है अभिकेंद्रीय बल से आपका क्या तात्पर्य है, ठीक है। अभिकेंद्रीय बल से क्या तात्पर्य है और अपकेंद्रित का कार्य बताइए। दो बल होते हैं, एक अभिकेंद्रीय और एक अपकेंद्रित, ठीक है। अभिकेंद्रीय जो होता है वो आपके सेंटर में लगता है, अपकेंद्रीय जो होता है आपके सेंटर के बाहर लगता है, मतलब आपका जो परिधि है उसके बाहर लगता है। तो इन दोनों को आपको समझ लेना है, ठीक है। अपकेंद्रित बल के क्या उदाहरण है आप सभी जरूर बताइएगा, आपके घर के दैनिक जीवन से रिलेटेड है, ठीक है। चलिए, किसी गतिशील वस्तु के संवेग की अधिकतम प्रतिशत त्रुटि ज्ञात कीजिए, जबकि द्रव्यमान के मापन में त्रुटि तीन परसेंट है तथा विस्थापन मापन में त्रुटि दो परसेंट है तथा समय मापन में त्रुटि वन पॉइंट फाइव परसेंट है। तो ठीक है, तो आप सभी को यहाँ पर यूनिट्स एंड मेजरमेंट का क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। आपको संवेग का फार्मूला लगा करके इसको क्वेश्चन का आंसर निकाल कर बताना है, ठीक है। चलिए, अगर आपका क्वेश्चन का आंसर निकल आ जाएगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए, दो सदिशों के अदिश और सदिश गुणनफल से आप क्या समझते हैं? अगर आप इसे तैयार कर लेंगे आपके मैथमेटिक्स में भी आपको फ़ायदा मिलने वाला है, ठीक है। मैं एडिशनल चीज़ बता दूं, अगर आपको वेक्टर चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो पढ़ लीजिए, क्योंकि आपके मैथमेटिक्स और फिजिक्स दोनों में है, सेम चीज़ें हैं, कोई अंतर नहीं है। तो आप ईजिली आप कुछ अच्छा कर पाओगे, क्योंकि वहाँ भी पाँच नंबर और यहाँ पर भी तीन नंबर, तो आपके आठ नंबर आराम से बन जाएंगे एक ही चैप्टर के पढ़ने से ही, ठीक है। चलिए, भौतिक मापन में विभिन्न प्रकार की संभावित त्रुटि कौन कौन सी होती है, बीमी विश्लेषण की उपयोगिता क्या होता है और भौतिक राशि की बीमा से क्या समझते हैं, बीमी समीकरण क्या है, बीमी की समांगता का सिद्धांत का उल्लेख कीजिए। तो इस लास्ट के तीनों क्वेश्चन से एक क्वेश्चन फिर से आप सभी के एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा। तो इन तीनों क्वेश्चन से एक क्वेश्चन आप सभी को देखने को मिलेगा, तो आप तैयार कर लेना। अगर नहीं विश्वास है तो एग्जाम देकर आना और बताना कि क्वेश्चन देखने को मिला है कि नहीं, ठीक है। तो इन तीनों में से एक क्वेश्चन देखने को हर बार मिलता है, तो इस बार भी देखने को मिलना है, ठीक है। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही था। अगर आप टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिए और डायरेक्ट मुझे मैसेज करना है तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। फिलहाल मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.